डॉक्टर बताईए सलाम और आदाब सर आप से महातिब होकर बेहद खुशी हुई मुझे क्या शुब नाम डॉक्टर आपको सर मेरा नाम डॉक्टर साजीद एमध है मैं आफिसर इंचार्ज एनिमल हस्मेंटरी मनकोर्ट से हूँ कितने समय से इस काम को देख रहे है साजीद जी सर मैं तीन साल से लगातार इस ब्लाग को सर्व कर रहा हूं अच्छा क्या अनुभव आ रहा है क्योंकि वहां तो मौसम भी विप्रीत रहता है और पश्वों को समालना दूर दूर पश्वों तक जाना यह अपने आप में बड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ब्लाक मनकोट देश के उतर पस्चम एलाके में अलो सी पे है और मेरे ठीक पीछे जो पहाड़ी आप देख पा रहे हैं यह अलो सी की ही पहाड़ी है सर हमारे यहां अमूमन लोग ट्राइबल हैं और वो सालाना माइग्रेशन करते हैं जिन में ज्यादा तर लोग गर्मियों में अपने माल मोविशी को लेकर हाई पास्चर लेंड पे चले जाते हैं और सरदियों के आते ही वो लो लाइंग एरिया की तरफ रूह अपना कर लेते हैं इस सफर के दोरान जानी माली और जनवरों का नकसान से बचाने के लिए हमने इन कोशिश कर रहे हैं कि हम प्राजिएंट एक्कमोडेशन भी उनको प्रवाइड कर सके हमारे बलाक मनकोट में गुजर और पहाडी दोनु लोग एक और समयस्या से जूजते हैं जिसमें जब वो सरदियों में लो प्लेंस एरिया में आ जाते हैं तो उनको फॉड़र की कमी हो अच्छा बीमारी की स्तिती को एक सीरियस नेचर का कोई समाचारा जाएं और पैंडेमिक की संभावना नजर आए तो इसमें आपके लिए क्या प्रानी होता है सर जैसे कि लास्ट टाइम हमारे बलाक में लंपी स्किन डिजीज की भी ओड़ ब्रेक हुई थी तो उसको मदे नजर रहके मैं आपको परसनल एक्सपिरियंस शेयर करना चाहता हूँ कि हमारे बलाक में जब हमें ऐसी डिजीज्ज नई डिजीज हमारे पास रिपोर्ट हुई सबसे पहले हमें हमारे हाइर अथरोटीज को बताया कि हमारे यहां एक नई डिजीज आई है फिर सरकार के स्योग से, लोगों के स्योग से, यहां के प्याराइज और सरपेंच वीडीसी उन सब से मिला के लोगों को अवेरनेस जगा जगा पहुंचाई, अवेरनेस केम पार्गनाईज किये, क्योंकि वो एक वाइरल डिजीज थी, तो उसको टैकल करने के लिए हमें ट्र के लिए जो पढ़ाया जाता है, और आज जब आप फिल्ड में काम कर रहें और आपके दो तीन साली हुई है इस काम में, तो एक थोड़ा उत्सा उमंग भी बहुत होगा, लेकिन फिर भी जो क्लास्रूम में पढ़ते हैं और फिल्ड में जाकर के देखते हैं, बहुत नही पढ़ते हैं आप सर आपने ठीक फरमाया कि कालेज की जो पढ़ाई है और फिल्ड का जो एक्सपिरियंस है उसमें बड़ा अंतर है, जैसे हमें कालेज में पढ़ाया गया कि विदेशी ब्रीड ही अच्छी दूद की पैदावार करती हैं और उनी को सालों से हम आर्टिशल इन्सेमिनेशन में तरजी दे रहे हैं पर मैंने यहां बलाग मनकोट में आके यह पाया कि हमारी बहुत सी लोकल इंडिजिनियस ब्रीड जो इस कलामेटी कंडिशन के हिसाब से बहुत अच्छे से परफार्म कर सकती हैं और सिर्फ बैटर अडप्टेशन हाई मिल्क परफार्मेंट के तहत और नेशन वाइड अटिफिचल इंसेमिनिशन प्रोग्राम के अंडर हम जो लोकल हाई इंडिजिनियस ब्रीड है उनको प्रेफर कर रहे हैं उनको पर्मोट कर रहे हैं और जो हमारा राश्त्रिय गोपल मिशन है उसको इंप्लिमेंट कराने की कोश कुजर भाई बैन है उनको भूट सारी दिकत आती होगी इससे मुक्ति पाने के लिए आप किस प्रकार से सरकार के तरफ से गाईड करते हैं या आपनी मजद करते हैं क्या करते हैं सर उसके लिए पहले तो हम उनको कुछ जरिनल गाइड लाइन्स के तोर पे उनको अवेर करते हैं कि आपने अपने माल मवेशी को किस तरीके से सर्दी के और बर्फबारी से बचाना है जैसे कैटल शेड प्रवाइड करवाते हैं थ्रू डिफरेंट गौर्मेंट स्कीम्स के जिनमें उनको हैल्प मिलती है 50% सबसीडी मिलती है कंस्ट्रक्शन में उनके थूरू हैल्प करते हैं दूसरा हम ये करते हैं कि जब वो हाई पास्टर लेंड से माइगरेट होके नीचे की तरफ आ रहे होते हैं तो हम ट्रांस्पोर्टेशन फैसिलिटीज प्रवाइड करत से जनवर में डेफिशनसी प्रावलम ना है उनको टैकल करने के लिए हम फॉड डिपूज के हल्प से उन्हें फॉडिज प्रोवाइड करते हैं हमारे देश में एक कोवीड वैक्शिन को लेकर कर तो देश को पता है कि देश में थोसो करोड से जादा मुपत वैक्सिन के द यहां चल रहा है और परशू के लिए यह बहुत अनिवार यह भी है आपके आँ उस पे क्या प्रोग्रेस हो रही है सर जब से यह free of cost FMD की वैक्सीन जो सरकार की तरफ से ने DCP प्रोग्राम के अंडर आई है हमने मास लेवल पे यहां लोगों को क्योंकि यह FMD डिजीज मोस्टली तब आती है जब जो हमारे यहां के ट्राइबल्स लोग हैं वह अपर रीचिस से लोगर लेंड में आते हैं तो वहां से यह virus हमारे यहां लोगर प्लेंज में भी spread होता है तो हम वहाँ पे भी वैक्सीन करते हैं डोक्स में जाके और यहाँ पे भी आरेडी जो यहाँ लोग और जो जानवार रह रहे हैं इनको भी वैक्सीनेट कर देते हैं ताके इस डिजीज की प्रेवलेंस को रोका जा सके और हमारे जो फमडी की वज़ा से जो लोगों की लेवल करता था या आपके मनकोटे में भी मैं काफी ब्रह्मन कुर्चगा हूँ गुजर परिवारों से मेरा नाता भी बहुत रहता था क्योंकि मेरे कच्के लोग और गुजर परिवार पहना वगेरे सब में बहुत सिमिलियरिटी लगते थे एक अपरापन महसूस होता था लेकि मैं आपको बदाई देता हूँ